नमस्कार, मैं हूं अभिषेक चंद्रा और आप देख रहे हैं livecities.in। बिहार की बात में आज हम बात करेंगे बिहार की राजनीति की, बिहार विधानसभा का जो मानसून सत्र आज से प्रारंभ हुआ है उसकी। मगर उससे पहले एक बड़ी खबर Muzaffarpur से आ रही है। हम Muzaffarpur की बालिका गृह वाली जो खबर थी उससे रिलेटेड ये खबर है। ये एक नया डेवलपमेंट है जिसके बारे में हम आपको बताते चलें। आप इस बात को जानते होंगे कि Muzaffarpur की बालिका गृह का जो केस है, हाल फिलहाल में ये मामला प्रकाश में आया था। एक एनजीओ जो है Muzaffarpur के इस गर्ल चाइल्ड होम को चलाता था और वहां पे कई लड़कियों के साथ एनजीओ के लोग जो जुड़े हुए थे उनके द्वारा ही रेप की बातें सामने आई थी। एक बड़ी संख्या में लड़कियों का जो टेस्ट है वो पटना मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल के मेडिकल बोर्ड ने किया और पटना मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल के बोर्ड ने अपनी रिपोर्ट को Muzaffarpur SSP को फॉरवर्ड कर दिया है। अभी से कुछ देर पहले Muzaffarpur SSp ने प्रेस वालों से बात करते हुए इस बात को कंफर्म किया है कि पटना मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल का जो डायरेक्टर का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का रिपोर्ट था, या मेडिकल रिपोर्ट था, ये उन तक आप पहुंचा है और कुल 21 सैंपल्स आउट ऑफ 21 सैंपल्स, 21 सैंपल्स में 16 रेप की पुष्टि हो चुकी है। ये बड़ी खबर है जो कि कहीं ना कहीं एक आने वाले समय में बिहार में एक बड़ा मुद्दा होने वाला है। ये जो बालिका गृह था ये Muzaffarpur में एक प्राइवेट एनजीओ के द्वारा चलाया जा रहा था। फिलहाल नीतीश सरकार ने इस एनजीओ पर बैन लगा दिया है और इसमें इस खबर को बाहर लाने में कहीं ना कहीं बिहार सरकार की भी एक भूमिका थी, Tata Institute of Social Sciences की भी भूमिका थी। Tata Institute of Social Sciences अपनी तरफ से जाकर के हर एनजीओ द्वारा संचालित जो बालिका गृह था उसको ये एक्सप्लोर कर रहे थे, वहां स्टडी कर रहे थे और उसी स्टडी करने के मामले में ये मामला प्रकाश आया था। हाल फिलहाल के समय में ये मामला बिहार में बहुत बड़ी तेजी से उभरा था और अब जबकि बिहार विधानसभा का मानसून सत्र चल रहा है, वैसे में ये कंफर्म होना कि 21 में से 16 लड़कियों के साथ रेप हुआ है, कहीं ना कहीं विपक्ष को एक बड़ा मुद्दा दे रहा है। सोमवार से बिहार विधानसभा का सत्र फिर से शुरू होगा। सोमवार से जो कार्रवाई शुरू होगी उसमें कहीं ना कहीं विपक्ष जो है, खास करके आरजेडी जो है, Muzaffarpur बालिका गृह के इस मामले को बड़े जोर शोर से उठाएगा, इसकी पूरी उम्मीद की जा रही है। बहरहाल आपको बताते चलें कि Muzaffarpur SSP ने अभी जो प्रेस वालों से बात की है उसमें 16 सैंपल्स में से 21 रेप को पुष्टि किया है। सुनिए क्या कह रही हैं Muzaffarpur की एसएसपी।
मेडिकल रिपोर्ट हमने पटना में मेडिकल बोर्ड से सब लड़कियों का मेडिकल एग्जामिनेशन करवाया था, तो उसमें 21 लड़कियों का मेडिकल रिपोर्ट हमको मिला है। तो उसमें तकरीबन पाँच लड़कियों का ऐसा आया है कि जिसमें कोई रेप का उन्होंने नहीं दिया है, लेकिन बाकी जो रिपोर्ट है उसमें जो टर्म है that is के possibility of sexual contact can not be ruled out, so that is the term which has been given. तो और बाकी हमारे पास एविडेंसेस हैं, जैसे लड़कियों का 161 का बयान है, 164 का बयान है और ये एविडेंस है। तो उसके आधार पे ये प्रूफ होता है कि उनके साथ गलत काम हुआ है। और जो हमारे पास अभी तक एविडेंसेस आए उसके आधार पे हम जो भी अभी पकड़े हैं या बाकी फरार हैं उनके लिए भी हमारी छापामारी चल रही है, जो पकड़े उनको चार्जशीट कर रहा है।
प्रेगनेंसी को लेकर क्या है जो?
प्रेगनेंसी, किसी भी लड़की का प्रेगनेंसी का कोई भी रिपोर्ट पॉजिटिव नहीं है।
नहीं है। एक बात और सामने आई है कि पहले ही किसी को इस तरीके से पीटा गया था कि शी सकम टू डेथ, उनका बॉडी डिस्कवर किया जाएगा।
एक लड़की ऐसा बोली है बयान में कि ऐसे लड़की को मार के दफनाया गया है, जो बयान दिया है लड़की ने।
क्या कहा उन्होंने?
अब उसकी पुलिस जांच कर रही है, जब तक हमको कोई कंक्लूसिव एविडेंस उसके बारे में नहीं मिलता है तो उसके बारे में कुछ भी अभी हम आपको नहीं बता सकते हैं। प्रीमेच्योर होगा कहना जब तक हमारे पास सॉलिड एविडेंस इस चीज़ का नहीं आता है। उसी बयान के आधार पर पुलिस आगे की जांच कर रही है,
बॉडी रिकवर करने के लिए कुछ प्रयास भी किया गया, कुछ किया
वो प्रक्रिया चल रही है।
और प्रक्रिया चल रही।
21 में 5 को छोड़ करके सभी के साथ।
5 के अभी आया है कि उसमें सेक्सुअल कांटेक्ट का कोई एविडेंस नहीं है जो मेडिकल रिपोर्ट में है।
21 की 41 है मैडम, क्योंकि 41 बचे।
अभी हमारे पास जो पटना से है वो 21 का रिपोर्ट है, 8 का भी बाकी है।
Muzaffarpur के एसएसपी ने प्रेस से बात करते हुए इस बात को भी कंफर्म किया है कि पुलिस को एक ऐसी शिकायत भी मिली है जिसमें यह कहा गया है कि एक लड़की को उसी बालिका गृह में रेप करने के बाद उसकी मिट्टी में दफना दिया गया है। ये एक बड़ी खबर है। इस पे पुलिस जो है अभी अपनी स्टडी कर रही है, अपना इन्वेस्टिगेशन कर रही है, अनुसंधान पुलिस का जारी है। मगर जो एसएसपी ने बताया प्रेस को, उसमें यह कहा है कि एक लड़की ने पुलिस से शिकायत की थी कि उनकी ही एक दोस्त को उसी बालिका गृह में असॉल्ट करने के बाद, रेप करने के बाद जो है उसी बालिका गृह में दफन कर दिया गया है। ये शिकायत पुलिस ने मंजूर कर ली है और अपनी इन्वेस्टिगेशन, अपने अनुसंधान को जारी किया है। आपने इस चीज़ को एक आने वाले समय में Muzaffarpur बालिका गृह का ये जो मामला है कहीं ना कहीं एक बड़ा इशू होने वाला है। उम्मीद ये भी की जा रही है कि जो बिहार के सांसद हैं लोकसभा में या फिर राज्यसभा में, इस बात को पार्लियामेंट में भी उठाएंगे। Muzaffarpur SSP ने जो टर्म यूज़ किया है, जो टेक्निकल टर्म यूज़ किया है अपनी उस रिपोर्ट में जो पीएमसीएच ने उन तक भेजा है, उसमें उन्होंने कहा है कि 21 में से जो ये 5 हैं, इन पर तो कोई किसी भी तरीके का असॉल्ट या सेक्सुअल असॉल्ट ये कंफर्म नहीं हुआ है, लेकिन बाकी 16 के बारे में जो मेडिकल बोर्ड है उसने अपनी रिपोर्ट दी है, उसमें यह कहा है कि possibility of sexual abuse can not be ruled out, possibility of sexual abuse can not be ruled out. यानी कि ये कहने का तरीका है, कहीं ना कहीं ये 16 लड़कियों के साथ Muzaffarpur बालिका गृह में फिलहाल रेप की पुष्टि हो गई है।
अब बढ़ते हैं बिहार विधानसभा की तरफ। बिहार विधानसभा का जो मानसून सत्र है शुक्रवार 20 जुलाई को प्रारंभ हुआ। ज़्यादा लंबा ये सत्र आज का जो दिन है वो नहीं चला, कुछ ही मिनटों के बाद इसको सोमवार तक के लिए स्थगित कर दिया गया। शुरू में शोक प्रस्ताव जैसी कि परंपरा रही हुई है, शोक प्रस्ताव लाया गया। शोक प्रस्ताव के बाद जो है बहुत सारे राजनीतिक हमले जो हैं बिहार विधानसभा के अंदर तो नहीं मगर बिहार विधानसभा के प्रीमाइसेस के बाहर में हमें देखने को मिले। तेजस्वी यादव आज खुलकर बोले, नीतीश कुमार पे उन्होंने खुलकर हमला किया, फिर से बड़ा हमला किया। कई मामलों में नीतीश कुमार को तेजस्वी यादव ने आज लपेटा है। आज जिस वक्त बिहार विधानसभा की कार्रवाई शुरू हुई थी उसी समय दिल्ली में भी लोकसभा में नो कॉन्फिडेंस मोशन पर डिबेट शुरू हो रहा था। एक बड़ी बात जो है तेजस्वी यादव ने आज मीडिया से बात करते हुए जरूर ये बात कह दी है कि अगर इस मानसून सत्र में संभव ना हो पाया तो बिहार विधानसभा के अगले सत्र में नीतीश कुमार के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन जरूर लाया जाएगा। तो कुल मिलाकर करके अब जो चीजें समझ में आ रही हैं, जो दिल्ली से लेकर पटना तक, दिल्ली में कहीं ना कहीं केंद्र में जो विपक्ष है वो मोदी सरकार पे अब हमलावर होता जा रहा है। ये जो नो कॉन्फिडेंस मोशन दिल्ली का जो था, पार्लियामेंट का था, ये मोदी सरकार के लिए एक आखिरी नो कॉन्फिडेंस मोशन था। और अब उसी तर्ज पर बिहार में भी तेजस्वी यादव ने अपनी कमर कस ली है। अब वो भी उन्होंने कहीं ना कहीं इस बात को डिसाइड कर लिया है कि आने वाले दिनों में बिहार विधानसभा में भी नीतीश सरकार के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन यानी कि अविश्वास प्रस्ताव जो है वो लाया जाएगा। चूंकि ये मानसून सत्र काफी कम दिनों का है, सोमवार को उम्मीद ये की जा रही है कि शराबबंदी कानून में जो बदलाव होंगे उस पर चर्चा की जाएगी। लेकिन इतना तो आज तेजस्वी यादव ने तय कर दिया है कि आरजेडी और कांग्रेस आपस में मिलकर के अगले सत्र में, बिहार विधानसभा के अगले सत्र में नीतीश सरकार के खिलाफ जो है अविश्वास प्रस्ताव वो लाएगी। तेजस्वी केवल अविश्वास प्रस्ताव पे ही नहीं बात वो कर रहे थे, उन्होंने बहुत सारी बातों पे नीतीश कुमार पर हमला किया।
आप देखिए ना, नीतीश कुमार जी ने तो बीजेपी को बिहार में बढ़ाने का काम किया। आरएसएस को लाने वाले अगर कोई हैं बिहार की धरती पर तो नीतीश कुमार जी हैं। और नीतीश कुमार जी अगर SC ST act के जो खत्म करने का काम किया है, आज उनके साथ खड़े हैं। जो संविधान को खत्म करना चाहते हैं उनके साथ खड़े हैं। जो सांप्रदायिक शक्तियां हैं उनके साथ खड़े हैं। यहाँ अमित शाह जी को न्योता दिलाते हैं, डिनर पे ले जाते हैं, रेड कारपेट बिछाया जाता है और अपने आप को वोट बैंक की राजनीति करने के लिए अपने आप को सेक्युलर कहते हैं। और यहाँ सदन के अंदर बोलते हैं कि कोई सेक्युलरिज्म का उनको कोई पाठ नहीं पढ़ा सकता।
नीतीश कुमार जो बार बार खुद को सेक्युलर बताते हैं, सेक्युलर छवि को दिखाते हैं, उस पर तेजस्वी यादव ने बहुत हमला किया।
तेजस्वी यादव कह रहे थे कि हाल में अमित शाह जो हैं पटना आते हैं और उनके लिए पूरे पटना में रेड कारपेट बिछा दिया जाता है। नीतीश कुमार तहे दिल से उनका स्वागत करते हैं, उनको डिनर देते हैं, उनके साथ समय बिताते हैं और पलट के नीतीश खुद को सेक्युलर बताते हैं। ये तेजस्वी का एक बड़ा तंज था, एक बड़ा हमला था नीतीश कुमार पर और उनकी छवि पर। Muzaffarpur वाले मामले पर भी तेजस्वी यादव बहुत कुछ कह रहे थे कि पूरे केवल Muzaffarpur ही नहीं, बिहार में हाल फिलहाल में रेप की घटनाओं में बाढ़ आ गया है। आप जिस ओर आप हर रोज का अखबार टटोल के देख लें, हर रोज का अखबार आप देख लें, बिहार के हर कोने से रेप मॉलेस्टेशन की घटनाएं जो हैं पिछले कुछ समय में तेजी से वृद्धि इसमें हुई है। अगर आप सरकार से इन मामलों में बात करते हैं तो सरकार केवल इतना ही कहकर अपनी बात को समेट देती है कि पुलिस जो है वो अपना काम कर रहा है, बिहार में कानून का राज कायम है और पुलिस जो है त्वरित गति से काम करेगा और इस मामले में फास्ट ट्रैक कोर्ट वगैरह बाद में इन बातों को लीगली सेटल करेगा। लेकिन केवल इतना ही कहने से नीतीश कुमार जी आपकी जिम्मेवारी खत्म नहीं हो जाती है। इस सवाल का तो आपको जवाब देना ही होगा कि बिहार में रेप की घटनाएं इतनी बढ़ क्यों रही हैं, इस पर आप मुकर नहीं सकते हैं। तेजस्वी यादव का ये जो सवाल है बहुत ही वैलिड और बहुत ही जेन्युइन है। इस मामले में कम से कम आपकी तरफ से एक वक्तव्य की उम्मीद हम आज अपने livecities के पटना स्टूडियो से करते हैं। अमित शाह को लेकर के काफी सारी बातें जो है तेजस्वी यादव ने उठाई और केवल इतना ही नहीं कहा, एक बड़ा तंज जो है तेजस्वी यादव ने विधानसभा में पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि नीतीश कुमार जी अपने अलायंस पार्टनर भाजपा को एक महीने का समय दे देते हैं सीट शेयरिंग को लेकर करके, एक महीने का क्लियर कट संदेश दे देते हैं कि भाजपा जो है सीट शेयरिंग पे जो भी स्थिति है वो एक महीने में के समय में स्पष्ट करे, लेकिन वो बिहार के अफसरों को, बिहार की पुलिस को ये संदेश नहीं देते हैं, ये इंस्ट्रक्शन नहीं देते हैं, ये निर्देश नहीं देते हैं कि पूरे बिहार का जो क्राइम है एक महीने के अंदर में बिल्कुल समाप्त हो जाना चाहिए। तो कुल मिलाकर के तेजस्वी यादव आज बड़े ही आक्रामक ढंग से नीतीश कुमार पर बात कर रहे थे और बहुत सारी बातें जो है नीतीश कुमार पे उन्होंने तंज कसा है। इतना तो लेकिन जरूर है कि अपने livecities के पटना स्टूडियो से इस बात को हम उठा रहे हैं कि बिहार में पिछले समय हाल फिलहाल में रेप की घटनाओं में बहुत वृद्धि हुई है। हर रोज कोई ना कोई रेप की घटना सामने आ रही है। Muzaffarpur बालिका गृह का मामला हो या फिर छपरा का मामला हो, आने वाले समय में Muzaffarpur बालिका गृह का जो मामला है और बड़ा होने वाला है। फिलहाल फॉर the time being जो है केवल 21 लड़कियों का जो रिपोर्ट है वो Muzaffarpur के SSP को मिला है, जिसमें से उसकी 16 रेप्स जो हैं वो कंफर्म हो चुके हैं। बाकी अभी और रिपोर्ट आना बाकी है। और इस मामले में एक बड़ा खुलासा भी हो सकता है कि जो शिकायत मिल रही है इस कि उस बालिका गृह में किसी लड़की को मारकर दफना दिया गया है। इसमें क्या सच्चाई है ये तो आने वाले दिनों में पुलिस के इन्वेस्टिगेशन के बाद ही पता चल पाएगा। देखना यह भी होगा कि Muzaffarpur पुलिस जो है इस मामले में कितनी ईमानदारी बरतती है, कितनी सच्चाई से चीज़ों को सामने लेकर करके आती है। आज केवल तेजस्वी यादव ही नीतीश कुमार पे नहीं बरसे, आज भाजपा के एमएलसी नवल किशोर यादव भी अपनी ही सरकार पर, नीतीश कुमार की सरकार पर खुलकर बरसे। उन्होंने मीडिया से विधानसभा में ही बात कर रहे थे और मीडिया में उससे उन्होंने बात करते करते ये कहा कि बिहार का लॉ एंड ऑर्डर चौपट हो गया है। लॉ मतलब ये अपने ही अलायंस पार्टनर जो है नीतीश कुमार के लॉ एंड ऑर्डर पर उंगली उठा रहे हैं। अगर बीजेपी एमएलसी की बात करें, नवल किशोर यादव की बात करें, तो ये एक काफ़ी सीनियर लीडर हैं बिहार भाजपा में, और जो हाल फिलहाल में जितनी घटनाएं हो रही हैं, हर रोज करीब करीब कोई ना कोई रेप की घटना बिहार में सामने आ रही है। Muzaffarpur की घटना हो गई, छपरा की घटना हो गई, इन मामलों पर नवल किशोर यादव ने नीतीश कुमार को बड़े पैमाने पर लपेटा है। और कहीं ना कहीं आने वाले दिनों में नीतीश कुमार के लिए ये सवाल एक बड़ा सवाल होगा कि आखिर बिहार में रेप की इतनी घटनाएं बढ़ क्यों रही हैं। बिहार की बात में मेरे यानी अभिषेक चंद्रा के साथ आज इतना ही। नमस्कार।